ओके, तो लास्ट टाइम हमने लास्ट टाइम हमने जो न्यूमेरिकल डेरिवेशन किया, फॉर्मूला निकाला था वीडी का, I upon A N E. क्या फॉर्मूला निकाला था वीडी का फॉर्मूला? हाँ ठीक है, आई बाय अन्नी बोलो या नाई बोलो, आई बाय नाई, समझ आ रहा है? ए सुनो, जो बात कर रहे हैं ना इधर बहुत मार खाएगा, बता रहा हूँ, अगर बात करते देख लिया ना तुम लोग पीटने वाले हो। इधर ध्यान दो अच्छे से। चलो डेटा एक्सट्रैक्ट करते हैं। एक आपके पास मेटालिक वायर है, इसका डायमीटर कितना है? 0.02 मीटर। अब ये डायमीटर है, मुझे तो चाहिए होता है रेडियस, सही है, तो मैं फिलहाल लिख देता हूँ डेटा के अंदर डायमीटर स्मॉल डी लिख देता हूँ 0.02 मीटर। क्या आप बता सकते हो रेडियस डायमीटर का आधा होता है कि नहीं होता? डायरेक्टली 0.01 लिख दूं कि डी बाई टू, फिर ऐसा समझ आ जाएगा सीधा सीधा, है ना। हमारे काम का रेडियस है, डायमीटर पुट नहीं करेंगे फॉर्मूले में। अच्छा ये कौन बताएगा ten raise to eight free electron per cubic metre, ये क्या गिवन है? फॉर्मूला आपने याद किया हुआ, उधर पे कौन है ये? अच्छे से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो। कौन सा, कौन सा एन? स्मॉल एन। आपको याद है स्मॉल एन कौन था? Number of electron per unit volume. अब देखो क्या लिखा हुआ है, इतने इलेक्ट्रॉन है पर क्यूबिक मीटर, मतलब आपको बोल रहा है ऐसे ten raise to twenty eight electrons है पर क्यूबिक मीटर, मतलब मीटर क्यूब। तो number of electron per unit volume नहीं हो गया ये, ये स्मॉल एन है। समझे? डेटा समझ आया कि स्मॉल एन कैसे गिवन होता है? ऐसे। फाइंड, ये क्या निकालने बोला है? वीडी। क्या निकालने बोला है? VD for free electron having an electric current. I कितना है, ये क्या है बता सकते हो? करंट है ना 100 एम्पियर, तो मैं क्या लिखूंगा यहां पर? I is equal to 100 ampere, सही है? फ्लोइंग थ्रू द वायर, और चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन यानी ई की वैल्यू भी गिवन है, ये तो आपको पता भी है ना, वैसे स्ट्रक्चर ऑफ एटम में किया हुआ नहीं है हम लोग ने, 1.6022 10 raise to minus nineteen, तो अपन दो ही डिजिट इस्तेमाल करते हैं, 1.6 10 raise to minus nineteen. Solution, हाँ केमिस्ट्री में स्ट्रक्चर ऑफ एटम। क्या आप वीडी का फॉर्मूला डायरेक्ट बता सकते हो?
यही है क्या मेरे पास सारी चीजें हैं? आई है, स्मॉल एन है, ई है, एरिया है क्या? नहीं, तो फॉर्मूले को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा। मतलब एरिया कैसा होता है वायर का? ये एरिया कैसा होता है? कैसा होता है? अबे किसका होता है पूछा तो वायर का है। कैसा होता है इसका शेप बताना है, तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा? सवाल आप सुनते हो ना, जवाब कुछ भी दे देते हो। पानी से नहीं होगा वो, सर्दी का। किधर गया? इधर। इसकी जगह हो जाएगा पाई आर स्क्वायर नहीं, इतनी बात समझ में आ गई। अब हमको क्या करना है, सिर्फ वैल्यूज, वैल्यूज पुट करना है। आप एक काम करिए, हाँ ये जो 0.01 है ना, पॉइंट शिफ्ट कर दो उसको, तो ये टेन रेस टू कितना हो जाएगा डायरेक्टली माइनस टू। नहीं समझे? रुको, ठीक है, पॉइंट दो अगर आगे करता हूं तो ये वन बचेगा, वन हो जाएगा। टेन का पावर कितना होगा दो आगे करने पर? माइनस टू, सही है। तो वन इंटू टेन का पावर माइनस टू या सिर्फ टेन रेस टू माइनस टू। आगे सॉल्यूशन करते हैं, वैल्यूज वहां पुट करता हूं। हंड्रेड, पाई की वैल्यू क्या होती है बच्चों? Three point one four two. R, R कितना है देखो, उसका क्या हो गया, ये कितना है स्मॉल एन, one point six ten raise to minus nineteen. देखो भैया ऐसा कभी बड़ा क्वेश्चन आएगा, बहुत सारे टेन के पावर होंगे, तो सबसे पहले आप इस टेन के पावर को सॉल्व करेंगे, ठीक है। टेन के पावर को कैसे सॉल्व करते हैं? हंड्रेड मतलब कितना हो गया टेन रेस टू टू, सही है। नीचे का जरा सॉल्व करके देखें बच्चों, टू टू जा, तो ten raise to minus four, ten raise to minus nineteen, तो कितना होगा twenty three, minus twenty three plus twenty eight, ten raise to plus five. समझ पा रहे हो? डायरेक्ट ऊपर जाएगा। हाँ अब क्लियर हुआ। टेन रेस टू माइ, अरे नीचे प्लस फाइव बचा, ऊपर गया तो क्या हुआ, टेन का पावर सॉर्ट आउट हो गया। अभी स्पीकर साफ हो गया। अब मेरे पास और क्या बचा, ये वन पॉइंट सिक्स बचा और ये थ्री पॉइंट वन फोर टू बचा।
क्या कर सकते हैं फर्दर? आप चाहें तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। टेन टू टू और ये कितना हो जाएगा? माइनस थ्री। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, सिक्सटीन टू का कितना हो जाएगा? थर्टी टू, सिक्सटी फोर और थ्री सिक्सटी सेवन, सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन और ये सिक्स कितना हो जाएगा? ट्वेंटी टू, फोर्टी एट और ये फिफ्टी। राइट साइड से तीन के बाद fifty point, sorry sorry five point आएगा, सॉरी सॉरी, इधर एक के बाद इधर तीन के बाद तो चार के बाद, राइट साइड से चार के बाद पॉइंट। तो आपका कितना आ गया ये? Five point zero two seven. चार डिजिट ही देखेंगे अभी। <clears throat> अब सुनो, आपको रेसिप्रोकल वाली कहानी पता है, सीधा लॉग मत करना, वन अपॉन सॉल्व करना ना मुझे, तो रेसिप्रोकल देख लेते हैं डायरेक्ट। तो आपके पास लॉग बुक में एक रेसिप्रोकल का टेबल है, रेसिप्रोकल लिखा रहेगा ऊपर, रेसिप्रोकल दिख रहा है। फर्स्ट कॉलम में फाइव पॉइंट जीरो ढूंढो, फाइव पॉइंट जीरो इधर आए, हाँ उधर है, उसका टू और सेवन में देखना बस, बीच में टू और मीन डिफरेंस में सेवन, और सब्ट्रैक्ट करना है। हाँ सब्ट्रैक्ट लिखा है देखो उधर मीन डिफरेंस पे। फाइनल आंसर ये आ रहा है जीरो पॉइंट हो जाएगा। क्यों? फर्स्ट कॉलम जीरो वाले कॉलम में देखो नंबर कैसे लिखा हुआ है, पॉइंट लिखा हुआ है, मतलब सबके पहले पॉइंट है। तो आपका नंबर ये आ रहा होगा वन नाइन एट नाइन। देखो कैसे आपने देखा, ए फाइव पॉइंट जीरो की लाइन में टू के नीचे और मीन डिफरेंस में सेवन के नीचे, सही है। इधर कितना नंबर देखा आपने, टू के नीचे कितना नंबर देखा, वन नाइन नाइन टू, और इधर कितना देखा, थ्री। तो आप इसको इसको सब्ट्रैक्ट करना है, क्योंकि इधर क्या लिखा है देखो मीन डिफरेंस, इधर पे सब्ट्रैक्ट लिखा है। रेसिप्रोकल और कोसाइन के अंदर हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो आपको ज्यादा नंबर ढूंढना है उसमें से, <clears throat> सॉरी टू के नीचे, और ये देखो क्या करना है आपको सब्ट्रैक्ट करना है, अंडरस्टूड। और टेन का पावर हो गया, ये आपका वीडी आ गया। लेकिन सुनो, अब आपको साइंटिफिक नोटेशन में आपने पढ़ा है केमिस्ट्री के अंदर, ठीक है। अगर मैं one point eight nine, one point nine eight nine कर दूं उसको, तो पॉइंट एक आगे किया आगे किया तो माइनस वन और माइनस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा। और ये आपका मीटर पर, समझ गए बात को, ठीक है। आंसर चेक कर लेना बुक में, one point nine ten raise to minus four आ गया वही आंसर। चलो डू इट फास्ट।
अभी तक लिख रहे कुलसुम हो गया? नहीं हुआ अभी तक, क्या कर रहा है तू? तेरे को नहलाता है क्या? तेरे को कैसे पता चला? चलो अगला सवाल ध्यान देंगे सभी बच्चे। डेटा आप बता सकते हो क्या गिवन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। कॉपर वायर ऑफ रेडियस दिया हुआ है डायरेक्टली, तो ये आर हो गया मेरे लिए। Carries a current of 1 ampere, I हो गया। Assuming current to be uniformly distributed over the cross section, मतलब एरिया में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो करंट डेंसिटी आप निकाल सकते हो। अगर ये नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता ओवर द एरिया तो आपका करंट डेंसिटी वहां पर कांस्टेंट नहीं होता, ठीक है। तो खैर इससे कोई लेना देना नहीं है फिलहाल, आपको करंट डेंसिटी निकालने बोला है, बस हो गया। आई गिवन है, आर गिवन है और जे निकालने बोला है, ठीक है। क्या करेंगे, सिंपली डेटा लिखोगे। ए रेडियस कितना है, 0.6, इन क्या ये एसआई यूनिट में मिलीमीटर है, मुझे तो चाहिए सिर्फ मिली की वैल्यू क्या है, मिली 10 का पावर माइनस थ्री। ओके हो गया कन्वर्ट। कन्वर्जन बहुत आसान है, आपको बस वो प्रीफिक्स की वैल्यू पता होना चाहिए। इसको प्रीफिक्स बोलते हैं, यूनिट के पहले इस्तेमाल किया जाने वाला। कर चुके हैं चैप्टर नंबर 1 में Physics के अंदर। अच्छा, और आई दिया हुआ है 1 एम्पियर, क्या पता करना है, जे का फॉर्मूला क्या है? हाँ, आई बाय ए फॉर्मूला है। ये आप सुनो, आई ऐसी रहेगा, क्या एरिया गिवन है, लेकिन आपको पता है वायर का ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कैसा होता है, सर्कुलर। हाँ, कैसा होता है, सर्कुलर होता है। तो इसका फॉर्मूला क्या लगेगा, पाई आर। अब आसान है, आई कितना है 1, पाई की वैल्यू होती है 3.142। आप ऐसे कर सकते हो, 0.6 को ना बच्चों अगर पॉइंट एक आगे कर दिया तो क्या हो जाएगा, आगे किया तो माइनस वन ना, और माइनस थ्री ऑलरेडी था तो माइनस फोर हो गया। तो सिक्स इंटू टेन का पावर माइनस फोर, इसका क्या कर रहे हैं, स्क्वायर, ठीक है, अंडरस्टूड।
सिक्स का स्क्वायर कितना हो जाएगा? Thirty six. Ten raise to four to जा एट, माइनस पावर के ऊपर पावर मल्टीप्लाई करता है ना, ten raise to minus eight ऊपर गया तो अब मेरे पास ये दोनों नंबर है, ठीक है। आप इसको या तो मल्टीप्लाई करो फिर पॉइंट शिफ्टिंग करना पड़ जाएगा। कैसे कर लेते हैं? इंटू थर्टी सिक्स कर दें, छत्तीस दूनी बहत्तर, हाँ चलो छत्तीस दूनी बहत्तर, छत्तीस चौक कितना होगा? One forty four, one forty four plus seven, ए इंडिविजुअली सिक्स से भी कर सकते हो बाबा, वन फिफ्टी वन, तो पंद्रह कैरी चला गया। थर्टी सिक्स वन जा थर्टी सिक्स, उसमें पांच मिलाया forty one, fifty one, thirty six three जा कितना होगा? One zero eight, one zero eight plus five, right side से तीन के बाद पॉइंट कितना आया? ठीक है, अभी आप रेसिप्रोकल नहीं देख सकते हो, क्यों? रेसिप्रोकल में अपॉन वाला नंबर एक से दस के बीच में होना चाहिए, अभी तो एक सौ तेरह है, सौ के ऊपर चला गया, पॉइंट शिफ्टिंग कर देंगे। तो पॉइंट को अगर बच्चों मैं दो पीछे ले लेता हूं, आपको पता है चार डिजिट में सॉल्व होगा, आगे का मतलब नहीं है। पीछे लिया तो प्लस छह बचेगा। अभी 1.1 का थ्री वन में देख लो रेसिप्रोकल, 1.1 का थ्री और वन में देख लो, हाँ eight eight four two, zero point ही हो गई। और टेन का पावर साइंटिफिक नोटेशन में आगे कर देंगे एट पॉइंट, क्या हुआ आंसर नहीं आया क्या? इतना ही दिया हुआ है। हाँ तो ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड में लिखा है, फिर क्या है में लिखा है?
चलेगा, आप ऐसे ऐसे भी लिख दोगे, मैं बता रहा हूं कि वो ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड देखा है उन्होंने। आप इसको 8.8 और 10 का पावर 7 लिख दोगे तब भी चल जाएगा, कोई दिक्कत, सॉरी 5 लिख दोगे, 5 हो जाएगा, सॉरी। ठीक है, यूनिट क्या होगा इसका? फॉर्मूले को देखेंगे और यूनिट बताएंगे। एम्पियर और नीचे एरिया का मीटर स्क्वायर, तो एम्पियर पर, तो यूनिट ही हो जाएगा। खत्म, दोनों न्यूमेरिकल हो गए। तो लास्ट टाइम हमने जो फॉर्मूले करे उस पर दोनों दो टाइप के न्यूमेरिकल अपन ने कर लिए। चलो जल्दी से करेंगे। A next, a very very important law, Ohm's law. अब इस चैप्टर में अगर ये चैप्टर आपको एग्जाम में आ रहा होता है तो Ohm's Law जरूर पूछते हैं, ठीक है। State Ohm's law, Ohm's law क्या है बताओ, सुनो। हाँ, फॉर्मूला आप लोग को पता होगा, V is equal to I R. Actual में जॉर्ज ओम, साइंटिस्ट का नाम याद रखेंगे, ठीक है। हाँ, जॉर्ज साइमन ओम, तो जॉर्ज ओम, इन्होंने एक रिलेशन बताया था। सुनो, आई और वी में डायरेक्ट रिलेशन होता है। आई और वी में क्या होता है? इसका मतलब यह है कि एक कोई तार है, उसके अगर अक्रॉस में आपने बैटरी लगाया, ठीक है, तो अगर आप क्या करते हो, वी बढ़ाते हो, क्या करते हो, तो उसमें से जो करंट दौड़ रहा है वो भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो आई और वी में क्या रिलेशन है? Direct relation. तो स्टेट, ए, सुनो, स्टेट Ohm's Law जब भी बोलेगा तो आपको ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आना चाहिए, इसी को लफ्जों में बोलना है, ठीक है। अच्छा, कुछ कंडीशन भी बोलना है स्टेटमेंट में कि जो वायर होगा ना आपका वो यूनिफॉर्म होना चाहिए और इसका टेम्परेचर चेंज नहीं होना चाहिए। तो आप करके ऐसे बोलते हो प्रोवाइडेड that, ठीक है, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या होना चाहिए, यूनिफॉर्म है। Wire must be uniform, wire क्या होना चाहिए, और इसका जो टेम्परेचर है वो क्या होना चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए। समझ आ रहा है? जो भी टेम्परेचर पर आप बात करें वो टेम्परेचर उसका फिक्स होना चाहिए। टेम्परेचर चेंज करते हो तो रेजिस्टेंस चेंज होता है, आगे बात करेंगे अपन। टेम्परेचर वैसे बढ़ाते हैं तो कंडक्टर का रेजिस्टेंस बढ़ता है, क्यों बढ़ता है कहानी बात करेंगे अपन, ठीक है। तो आप सुनो, इसको अगर लफ्जों में हम लोग बोलते हैं, ये रिलेशन निकाला था जॉर्ज साइमन ओम, ठीक है, तो उसके नाम के हिसाब से Ohm's Law.
The current I through conductor, कोई एक कोई तार है उसमें से जो करंट जा रहा है is directly proportional to potential difference. Battery, battery का voltage होता है ना, डेढ़ वोल्ट, दो वोल्ट, पांच वोल्ट, छह वोल्ट, वो उसको बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस पीडी। क्या बोलते हैं? ठीक है, potential difference V applied across it, मतलब इस तार के दोनों छोरों, छोरों के यानी दोनों किनारों के, ठीक है, बीच में आपने जितना भी बैटरी लगाया हुआ है voltage का, दो वोल्ट, पांच वोल्ट, दस वोल्ट, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग करंट होने वाला है। ज्यादा voltage करेंगे तो करंट भी ज्यादा फ्लो करेगा, कम voltage लगाएंगे करंट भी कम फ्लो करेगा। देखो प्रोवाइडेड क्या बोल रहा है, ये कंडीशन है, provided physical state of the conductor is unchange. क्या मतलब है फिजिकल स्टेट यहां पर? अगर वायर की बात कर रहा हूं तो मैं ये यूनिफॉर्म होना चाहिए, ऐसा नहीं यहां पर जो है वो पतला है वहां पर जाके मोटा हो गया। नॉन यूनिफॉर्म वायर नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए? और इसका टेम्परेचर भी क्या रहना चाहिए, फिक्स होना चाहिए। एक टेम्परेचर पे बात करेंगे आप, टेम्परेचर चेंज करते जाओगे तो रेजिस्टेंस फिर चेंज होगा, फिर आई और वी में डायरेक्ट रिलेशन नहीं रह जाएगा। तो इतना याद रखना आपने को, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। स्टेट Ohm's Law जब भी बोलेगा आपको तो यहां से लिखना है it states that, it states that, इसको हाईलाइट कर लो अपने बुक में। अच्छा, further state and explain Ohm's law बोलता है। अच्छा याद रखना, ये पहले पैराग्राफ से कुछ बोलने की जरूरत नहीं, बस साइंटिस्ट का नाम आप अंडरलाइन कर सकते हो, ठीक है, जॉर्ज साइमन ओम, और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं। जर्मन साइंटिस्ट था या इटालियन था, समझ आ रहा है, ब्रिटिश था, बोलने की जरूरत नहीं, जैसे जर्मन साइंटिस्ट था। ओके, किया इतना। इसका ग्राफ कैसे बनेगा? आईवी ग्राफ, सुनो बात को, ध्यान देंगे सभी बच्चे। इसका जो आइडियल बात कर रहा हूं मैं, आइडियल यानी थियोरेटिकल, आइडियल यानी प्रैक्टिकल कंडक्टर नहीं है मेरे पास, थियरी थियोरेटिकल कंडक्टर है कोई, उसमें आई और वी में क्या रिलेशन है? डायरेक्ट रिलेशन है। जब भी किसी में डायरेक्ट रिलेशन होता है और उसका आप ग्राफ बनाते हो तो आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलता है। कैसा मिलता है? लेकिन जो हमारे पास प्रैक्टिकल कंडक्टर होते हैं, जैसे कोई कॉपर का तार लिया, उसके लिए जब हम लोग करते हैं तो ये शुरुआत में तो ऑलमोस्ट लीनियर रहता है, लेकिन जैसे जैसे करंट बढ़ते जाता है, हीट होने की वजह से, खुद के ही करंट की वजह से क्या होता है, ये हीट होता है। देखो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा V is equal to I into R, ये पढ़ा है? हीट होने की वजह से, हम लोग हीट नहीं कर रहे, लेकिन आपको पता है तार में से जब करंट फ्लो करता है तो वो गर्म होता है, क्योंकि एक्चुअल में करंट फ्लो कर रहा है इसका मतलब इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, और जब इलेक्ट्रॉन ऐसे फ्लो कर रहा होता है तो ये इधर आजू बाजू सबसे टकराता है, और टकराने की वजह से फ्रिक्शन, आप हाथ ऐसे रगड़ो देखो हीट हो जाएगा, तो फ्रिक्शन की वजह से क्या होता है, हीट क्रिएट होती है। तो तार क्यों गर्म हो रहा है समझ में आ रहा है? ओके, तो अगर तार का टेम्परेचर बढ़ेगा, हायर हायर करंट पर होगा, ऐसे लोअर करंट पर नहीं, जब करंट बढ़ते चला जाएगा तो ये क्वांटिटी बढ़ना शुरू होगी, ये तो बढ़ ही रहा है, जब दोनों बढ़ने लगेगा तो वी क्या होगा, जितना बढ़ना चाहिए उससे ज्यादा बढ़ेगा। इस वजह से ग्राफ जो है ना यहां चल के थोड़ा आगे जाने के बाद इधर बेंड होने लगता है वी की तरफ। वी इतना होना चाहिए था लेकिन उससे ज्यादा बढ़ जाता है हीट की वजह से। तो ये वाला जो ग्राफ आप देख रहे हो, ये हमारे पास जो प्रैक्टिकल कंडक्टर है, या जैसे कोई तार वगैरह कोई मेटालिक वायर ले लेता हूं, या गुड कंडक्टर की बात कर रहा हूं, क्या बात कर रहा हूं? तो गुड कंडक्टर का, ए पीछे बॉयज, गुड कंडक्टर का ग्राफ एकदम लीनियर नहीं रहने वाला है, थोड़ा सा क्या होगा, वी की तरफ बेंड होगा, समझ आ रहा है? लेकिन अगर मैं आइडियली बात करूं यानी थियोरेटिकली बात करूं तो ग्राफ दोनों के बीच में रिलेशन डायरेक्ट है ना, तो सीधा सीधा बनना चाहिए, लेकिन ये थियोरेटिकल है। प्रैक्टिकल जब आ जाता हूं मैं, टेम्परेचर चेंज होने की वजह से वी ज्यादा इंक्रीज होने लगता है, जिसकी वजह से ग्राफ वी की तरफ बेंड होता है। अंडरस्टूड? ये ग्राफ समझ में आ गया? ठीक है, आपको ये सब लिखना है, जब एक्सप्लेनेशन आएगा तो आपको ग्राफ बनाना है, इन जनरल आपको ये रिलेशन लिखना है, ये स्टेटमेंट में तो लिखना ही है आपको, जब स्टेट भी बोलेगा तभी भी ये रिलेशन लिखना है, क्योंकि यहीं से आप डेफिनेशन याद करोगे। अच्छा, अब यहां सुनो, I is proportional to V, मैं इसको थोड़ा सा उल्टा लिखता हूं, V proportional to I। ऐसा क्यों बता रहा हूं मैं आपको? प्रोपोर्शनलिटी हटेगा और एक कांस्टेंट आएगा, और वो कौन होगा? R। तो यहां पर R कौन है? प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। R कौन है? कांस्टेंट है। क्या है? तो मतलब इस तार का रेजिस्टेंस अगर फिजिकल स्टेट बदलते नहीं आप, टेम्परेचर चेंज नहीं होता है, ठीक है, area of cross section same है, यूनिफॉर्म वायर है, तो आई और वी में डायरेक्ट रिलेशन होगा। प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट कौन होगा? आर होगा। समझ आ गया? प्रोपोर्शनलिटी जब भी हटता है तो इक्वल और क्या आता है? कांस्टेंट आता है। तो यहां कांस्टेंट कौन आया? आर आया। आप बोले सर ऐसा क्यों नहीं हुआ, ऐसे में आपने हटा के क्यों नहीं लिखा?
ऐसा नहीं होगा। यहाँ अगर आप हटाओगे तो आपको यहाँ पर proportionality constant one upon R लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा? वन अपॉन आर. क्योंकि रेजिस्टेंस जो है ना वो फॉर्मूला वी अपॉन आई होता है, आई अपॉन वी नहीं होता है। क्या होता है? We upon आई. तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, नहीं तो आप क्या करोगे, आई प्रोपोर्शनल टू वी लिख दोगे, ये हटाओगे इक्वल और क्या लिख दोगे, समझ आ रहा है? तो वैसा गड़बड़ हो जाएगा। वन अपॉन आर लिखोगे तब ये रिलेशन सही होगा। तो बेसिकली सुनो सही बच्चे, ये कैसे आया समझ आ रहा है? इसको मैंने पहले तो ऐसे बनाया, प्रोपोर्शनलिटी हटाया और आर लेकर आया, v is equal to क्या बन गया, यहां से आर का फॉर्मूला क्या बनेगा, v upon. आप एक बात सभी बच्चे ध्यान रखेंगे, y axis पर मेरा कौन है, v है, x axis पर कौन है, ये मेरे पास एक ग्राफ बना हुआ है। स्लोप का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है? हाँ ठीक है, टेन थीटा होता है, और वही हो गया ना, डेल वाई मतलब y two minus upon x two minus, slope का फॉर्मूला है। मतलब आप वाई एक्सिस वाला डिवाइड बाय क्या करते हो, एक्स एक्सिस वाला करते हो। वाई एक्सिस पर कौन है, एक्स एक्सिस पर कौन है, वी अपॉन आई कौन होता है, मतलब स्लोप किसके बराबर होगा। तो याद रखो V-I Characteristics ग्राफ में, वी आई ग्राफ में जो स्लोप होता है वो रेजिस्टेंस के बराबर होता है। स्लोप किसके बराबर होता है? तो इस ग्राफ का जो आप ढलान निकालोगे वो आपका रेजिस्टेंस होगा। वो कौन होगा? रेजिस्टेंस होगा। याद रहेगा, ये चीज नोटवर्दी है, इसको नोट करके रखेंगे आप। नीचे कहीं लिखा नहीं है इसके बारे में, ग्राफ के पास लिख लो, ग्राफ के पास। स्लोप टेन थीटा होता है, उससे कोई लेना देना नहीं है। वाई अपॉन एक्स होता है, तो वाई पर कौन है, वी और अपॉन में, ध्यान रखिए इसको। चलो एक बार पूछूं, V-I Characteristics ग्राफ है मेरे पास, वी आई ग्राफ है बेसिकली, we और आई का रिलेशनशिप वाला ग्राफ है, वी और आई, इसका स्लोप किसके बराबर होगा, रेजिस्टेंस के। इसका स्लोप निकाल लोगे आपको रेजिस्टेंस पता चल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग प्रैक्टिकली क्या करते हैं, एक तार लेंगे, क्या करेंगे बोलो, उसमें एक बैटरी लगाएंगे और ये इसका जो voltage है वो वेरिएबल है, मैंने एरो बना दिया, इसका मतलब voltage हम लोग बढ़ा सकते हैं घटा सकते हैं।
Voltage बढ़ाते जाएँगे, इसमें बहने वाला करंट भी क्या होते जाएगा, बढ़ते जाएगा। आपने वन वोल्ट रखा, current for example point one ampere हो गया, टू वोल्ट कर दिया, पॉइंट टू हो गया। समझ आ रहा है? Voltage बढ़ाते जाएँगे, करंट बढ़ता जाएगा। फिर आप इसका एक ग्राफ बनाएँगे, ऐसा लाइन बनेगा, उसका स्लोप निकाल लोगे तो क्या मिल जाएगा, खत्म हो गई बात, प्रैक्टिकल हो गया। अंडरस्टूड? चलो नेक्स्ट, क्या आपको अभी आर का फॉर्मूला याद हो गया है? We upon. अब हम लोग एक नया डेफिनेशन करने जा रहे हैं। यहां पर सबसे पहले हम लोग यूनिट देख लेते हैं हर एक का, क्योंकि रेजिस्टेंस के बारे में, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला हमको किसने गिवन किया, दिया था? ओम ने दिया था। किसने दिया था? ओम ने दिया था। इसलिए इसका यूनिट उसके नाम के हिसाब से आया ओम। तो रेजिस्टेंस का यूनिट क्या है? ओम। लेकिन ये ओम किसके बराबर होता है, इस फॉर्मूले से पता चल जाएगा आपको। आर का यूनिट होता है ओम शांति ओम, O H M, ohm. We का यूनिट होता है वोल्ट, वोल्ट। करंट का यूनिट होता है, करंट के बारे में हेनरी एम्पियर ने दिया था, ये भी साइंटिस्ट के, ये भी वोल्टा भी साइंटिस्ट का नाम ही है, वोल्टा नाम था, उससे वोल्ट बनाओ, समझ आ रहा है? तो सब सारे जो यूनिट है वो साइंटिस्ट के नाम के हिसाब से है। R is equal to V upon R का यूनिट, तो रेजिस्टेंस का यूनिट ओम, पोटेंशियल डिफरेंस या Voltage का यूनिट वोल्ट, करंट का यूनिट, समझ आ रहा है? यूनिट एकदम परफेक्ट होना चाहिए, ये सब एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं बहुत छोटे छोटे से, ठीक है। अच्छा सुनो, अगर बच्चों बैटरी का Voltage अगर वन वोल्ट लगाया आपने, कितना वोल्ट लगाया, और करंट पास हो रहा है वन एम्पियर। सुनो, मैं पूरी फिजिकल कंडीशन आपके सामने रखता हूं। मेरे पास एक तार है, हर एक तार का कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा। बैटरी का Voltage आपने रखा है वन वोल्ट, और इसमें से जो करंट हम लोग इधर पे मिली एमीटर या एमीटर लगाते हैं, जिससे मुझे पता चलता है कि करंट कितना जा रहा है। वन वोल्ट लगाया तो वन एम्पियर करंट जा रहा है, तो इसका रेजिस्टेंस कितना होगा? वन अपॉन वन क्या होता है? वन, तो रेजिस्टेंस होगा वन, और आर का यूनिट क्या होगा? ओम। तो वन अपॉन वन is one, और आर का यूनिट होगा तो वन ओम होगा। तो वन ओम समझ में आ गया क्या हो गया? जब हमने बैटरी का Voltage कितना अप्लाई किया? वन वोल्ट, और वायर में से करंट कितना पास हो रहा है, तो रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर कितना होगा? वन ओम होगा। वन ओम का डेफिनेशन देख लीजिए बच्चों, आपको क्वेश्चन पूछेगा डिफाइन वन ओम, क्या बोलेगा? तो ये रहा उसका डेफिनेशन, ये आपको इसका डेफिनेशन पूछेगा। If, if potential difference of, आप ये कंडीशन भी बना सकते हो यहां पर, तो आपको ये डेफिनेशन समझ आएगा क्या बोल रहे हैं। If potential difference of one volt across a conductor produces a current of one ampere, one volt अगर एक एम्पियर करंट प्रोड्यूस कर रहा है किसी तार के अक्रॉस में, then resistance of the conductor is, बहुत सिंपल है बच्चों वन ओम का डेफिनेशन। एक तार लिया, उसको बैटरी से कनेक्ट किया, बैटरी में लगाया एक वोल्ट, कितना वोल्ट, करंट कितना पास हुआ तार में से, तो इसका मतलब उस तार का, उस कंडक्टर का रेजिस्टेंस कितना होगा, खत्म हो गया, ये डेफिनेशन हो गया। ठीक है, कर लीजिए फटाफट से इसको। अच्छा, अब कोई लोग पूछेंगे सर रेजिस्टेंस होता क्या है, रुकावटें, हाँ ओके, तो रेजिस्टेंस क्या होता है, रुकावट ही होती है। किसके फ्लो में रुकावट होगी, इलेक्ट्रॉन के बहाव में, क्योंकि इलेक्ट्रॉन से ही करंट बनता है। तो समझ आ रहा है, जो करंट को रोके, जो इलेक्ट्रॉन को रोकेगा वही करंट को रोकेगा। इलेक्ट्रॉन का फ्लो अगर कम हो जाएगा तो करंट भी क्या हो जाएगा, कम। समझ आ रहा है? अच्छा सुनो, तो बेसिकली रेजिस्टेंस एक अपोजिशन है। क्या ये अपोजिशन? जब इसको ऐसे देखने लगो ना तो ऐसे करने लगता है ये, इधर ध्यान दे, मार खाएगा बहुत, राहुल गांधी के पास भेज दूंगा तेरे को। ए ए बाद में बोलना, इधर सुन। आप लोग फॉर एग्जांपल एक कंडक्टर से, कंडक्टर जो है ना वो किससे बना होता है, एटम से बना होगा। कंडक्टर कोई एलिमेंट है मेरा, जैसे कॉपर, तो जैसे आप लोग बैठे हैं ना वैसे ही सारे एटम बाजू बाजू में ऐसे कॉपर के एटम्स ऐसे बैठे हुए हैं, और हर एक एटम के फ्री इलेक्ट्रॉन है, लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन जो कि फ्रीली डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, फ्रीली मूव कर सकते हैं। जब ये कंडक्टर के अंदर फ्लो करेंगे, बैटरी जैसी कनेक्ट करेंगे तो फ्लो करने शुरू करेंगे, तो आपको मालूम है कि रास्ते में ये अपने ही आयन से, मतलब इलेक्ट्रॉन अगर मैं अलग कर दूं तो बचा क्या, पॉजिटिव आयन, केटायन, उसी से क्या करेगा ये टकराएगा। समझ आ रहा है? वो टकराने से उसका फ्लो रुक रहा है ना, यही क्या हो गया, रेजिस्टेंस हो गया। यही क्या हो गया, रेजिस्टेंस हो गया। समझ आ रहा है?
अच्छा, अगर एक रोकने की एबिलिटी होती है तो एक बहाने की एबिलिटी होती है। जैसे मैं एक एग्जांपल बताता हूं, ठीक है। किसी दिन आप घर पे लेट पहुंचे, है ना, बॉयज की बात कर रहा हूं, बराबर है। ए किसी घर में उल्टा भी होता है, जैसा मैं बता रहा हूं सिचुएशन, ठीक है। नहीं, ज्यादातर होता है अब्बा का खौफ होता है घर में, किसी किसी घर में अम्मी का खौफ ज्यादा रहता है। वो डिपेंड, ए, वो डिपेंड करता है कौन ज्यादा डोमिनेंट है। तभी फिलहाल फॉर एग्जाम्पल ए अब्बा ज्यादा खतरनाक है, फॉर एग्जाम्पल आप रात में लेट आए, बेल्ट निकाल के रखा, ठीक है, दरवाजे पे बैठा है, ठीक है। तो अब ये आपके अब्बा कौन हो गए? अपोजिशन हो गए, रेजिस्टेंस हो गया। क्या हो गया ये? रेजिस्टेंस हो गया। समझ आ रहा है? अच्छा, लेकिन मम्मी क्या, मम्मी क्या बोल रही है? अरे मेरा बेटा है, जाने दे, जाने दो, जाने दो, मालूम है ना, ऐसे करती है। अच्छा, तो पापा आने नहीं दे रहे और मम्मी जो है आपको ला, लाना चाहती है, ठीक है, तो खिड़की खोल देती है, पापा खड़े हैं, समझ आ रहा है? तो आप सुनो, तो कोई कंडक्टर के अंदर ना दो एबिलिटी होती है, एक रोकने की एबिलिटी होती है तो एक कंडक्ट करवाने वाली भी एबिलिटी, और ये दोनों एबिलिटी एक दूसरे का उल्टा है ना, तो फॉर्मूला भी उल्टा होगा। समझ आ रहा है? ओके सुनो, तो एक रेजिस्टेंस है तो दूसरा बहाने वाला जो एबिलिटी होगा वो कंडक्टेंस होगा। क्या होगा? और कंडक्टेंस कौन होगा? रेजिस्टेंस का। तो what is conductance? Reciprocal of resistance. हो गया कंडक्टेंस का definition. A what is conductance? तो कंडक्टेंस को अंडरलाइन करो, डिफाइन कंडक्टेंस बोलेगा तो reciprocal of resistance is called conductance. ठीक है, फॉर्मूला भी समझ आ गया क्यों उल्टा है, क्योंकि एबिलिटी इसकी उल्टी है ना। C is equal to one upon R. अच्छा, अब यूनिट पे बात करते हैं, सभी बच्चे ध्यान देंगे, यूनिट पे बात करते हैं। इसका यूनिट क्या होता है? ओम ना, ओम ऊपर जाएगा तो ओम इनवर्स, ओम के ऊपर कुछ पावर नहीं मतलब वन है, ऊपर जाएगा तो ओम इनवर्स। एक ये फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हो गया। इसके अलावा, इसके अलावा इसका एक और यूनिट, कंडक्टेंस का यूनिट साइमन, ओम इनवर्स बोल सकते हो और साइमंस बोल सकते हैं, यानी सिर्फ एस। तो याद रखिए इसका यूनिट क्या होगा, ओम इनवर्स हो सकता है और सिर्फ एस, सिर्फ एस क्या है? साइमन। समझ आ गया? एक कंडक्टिविटी का, कंडक्टेंस का कितना यूनिट होगा? दो। एक तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ओम इनवर्स हो सकता है और विच इज इक्विवेलेंट साइमन, याद रहेगा। अच्छा, एक और बात आपके सामने जहनशीन कर देता हूं, इसको, इस सिंबल को ना हम लोग और एक केमिस्ट्री में जब क्लास ट्वेल्थ में जाएंगे तो आप कैपिटल जी भी देखोगे, नहीं, कंडक्टेंस का ही सिंबल है, तो सी यहां पर कंडक्टेंस से सी उठा लिया गया, लेकिन आप कैपिटल जी भी सिंबल देखोगे। अंडरस्टूड? ओके, चलो अब हमारे पास एक न्यूमेरिकल है, ये वाला न्यूमेरिकल देख लेते हैं। चलो आ जाओ, ये न्यूमेरिकल देख लेते हैं, डेटा एक्सट्रैक्ट करते हैं, कहानी समझते हैं। आपके पास एक फ्लैश लाइट है, फ्लैश लाइट है, टॉर्च है, हाँ, ये कितनी बैटरी इस्तेमाल करती है? Uses two 1.5 volt batteries to provide steady current, ये आई दिया हुआ है। डिटरमाइन रेजिस्टेंस, क्या समझ आया सवाल में? सिचुएशन क्या है सुनो। अच्छा, कभी आप लोग ने वो गांव वाला टॉर्च देखा है, उसमें बैटरी लगाया कभी? कैसे लगाते हैं? ये एक बैटरी है, आपको मालूम है ऐसे कुछ होता है, पॉजिटिव नेगेटिव। जब मैं दूसरा बैटरी इसके पीछे लगाऊंगा तो कैसे लगेगा? ऐसे लगेगा ना। अगर ये एक डेढ़ वोल्ट का होगा और ये तो डेढ़ और डेढ़ कितना वोल्ट हो जाएगा ये, अगर ऐसे लगाओगे तो। सीरीज में और अपोजिट टर्मिनल लगाओ। क्या तकलीफ है तुम लोग को? हाँ, क्या है पीछे वॉइस, तकलीफ क्या है? कुछ गड़बड़ है? गुड़ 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 हो रहा है, बेचैनी क्यों है इतना? चतुर का चूरन चाहिए। सुनो, अब इसको सिंबॉलिकली सर्किट में हम लोग कैसे बताते हैं? बड़ी लाइन पॉजिटिव, छोटी लाइन, ये मेरा एक बैटरी हो गया है ना। ऐसे ही दूसरा एक और बैटरी लगाना है तो फिर से बड़ी लाइन और छोटी लाइन। अब ये दो बैटरी सीरीज में लगी है तो इसका डेढ़ वोल्ट और इसका डेढ़ वोल्ट कितना हो जाएगा टोटल? तीन वोल्ट। तो आपको देखो यहाँ क्या बोल रहा है कि दो बैटरी इस्तेमाल की गई है डेढ़ वोल्ट की, तो डेढ़ और डेढ़ तो टोटल तीन वोल्ट आपने अप्लाई किया, यानी वी कितना हो जाएगा? थ्री वोल्ट हो जाएगा।
देख पैरेलल क्यों लगाते हैं, अभी इसी चैप्टर में लास्ट टॉपिक है। जब हम लोग सीरीज में लगाते हैं तो voltage बढ़ता है, करंट सेम रहता है, समझ आ रहा है। और जब हम लोग क्या लगाते हैं, पैरेलल में लगाते हैं, तो उस केस में प-, और सेम सेम टर्मिनल लगाना पड़ता है, पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, तो करंट बढ़ेगा, voltage will be same. Okay, तो यहां पर आपका मैं अभी सिचुएशन समझाने के लिए सिर्फ मैंने एक बल्ब इस्तेमाल कर लिया है आपके पास, लेकिन क्या है, टॉर्च, क्या है, टॉर्च, फ्लैश लाइट है, सेम कहानी है। तो आपका voltage कितना हो जाएगा बता सकते हो, 1.5 प्लस, यानी क्या आपको ये कहानी समझ आई कि voltage आपका डेढ़ नहीं है, कितना है? अच्छा, आप ऐसे सवाल पूछ सकते हो कि अगर फॉर एग्जांपल सर हम लोग ने सेम सेम टर्मिनल सीरीज में लगा दिया तो कभी आप लोग से गलती हुई होगी वो टॉर्च में ऑन नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि जब आप सेम टर्मिनल लगा देते हो तो वो सब्ट्रैक्ट होता है। अब अगर मैं पॉजिटिव और इसका पॉजिटिव डायरेक्ट मिला दूं, पॉजिटिव पॉजिटिव या नेगेटिव नेगेटिव, तो ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा 1.5 माइनस 1.5। अब 0 वोल्ट आप अप्लाई कर रहे हो पोटेंशियल, तो कैसे करंट फ्लो करेगा और वो कैसे ऑन होगा? समझ आ गया? ओके, तो डेटा क्या लिखते हैं, ये समझ आ गया? करंट कितना फ्लो कर रहा है, क्या आपको आर का फॉर्मूला पता है क्या है? यहां पर देखो जो आप गड़बड़ कर सकते हो वो क्या है कि वी अगर सिर्फ 1.5 कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगी आपको, इसलिए सिचुएशन ड्रॉ करना। दो बैटरी का इस्तेमाल किया, 3 डिवाइडेड बाय ए, क्या पता है आपको 0.5 मतलब क्या होता है? 1/2, 0.5 मतलब क्या होता है? रुक जा अभी, अपॉन के अपॉन वाला ऊपर चला जाता है, 3 टू सा 6। आपने रेजिस्टेंस निकाला हुआ है, ओम शांति ओम। ओके, नेक्स्ट सुनेंगे, हमको एक फॉर्मूला डिराइव करना है अभी। ये देख रहे हो, इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला निकालना है। क्या निकालना है? ई का फॉर्मूला निकालना है। तो इस फॉर्मूले को कैसे निकालेंगे, आ जाओ बात करते हैं। क्या हाँ पाई है कौन सा पाई? वो टाउ है, टाउ। हाँ उधर पे भी वही सिंबल इस्तेमाल होता है, यहाँ पर टाउ टाइम के लिए इस्तेमाल किया गया। टाउ सिंबल जो है ना दो तरीके से यूज किया जाता है, एक टाइम बताने के लिए और एक रोटेशनल फोर्स बताने के लिए, यानी टॉर्क बताने के लिए। ए सुनेंगे सभी बच्चे, आप लोग को कुछ बेसिक चीजें पता होना चाहिए। इलेक्ट्रोस्टैटिक में एक्चुअल में इसको डिस्कस किया जाता है। इलेक्ट्रिक फील्ड जो होती है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड वो क्या होता है? जैसे मान लीजिए कोई एक पॉजिटिव चार्ज है, क्या है? तो पॉजिटिव चार्ज अपने अंदर से ये फील्ड निकालता है ऐसे, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, और पॉजिटिव चार्ज स्फेरिकल माना जाता है, तो ये हर दिशा में ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालता है। तो electric field originate from positive charge. Negative charge बात करूँगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी तरफ आएँगी। ये एरो आपको रेडियली आउटवर्ड दिखाई दे रहा है, है ना, और नेगेटिव वाले में रेडियली क्या हो जाएगा, इनवर्ड। ठीक है। अच्छा आप सुनिए, ये पॉजिटिव चार्ज का एरिया है क्योंकि उसकी उसी का फील्ड है। अब इसके फील्ड में अगर आप कोई टेस्ट चार्ज को क्यू नॉट बोला जाता है, टेस्ट करने के लिए इसकी फील्ड में एंटर करवाते हैं, और जो कि ये भी क्या है, एक पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है लेकिन बहुत ही छोटा सा है, और ये टेस्ट चार्ज बोला जाता है इसको। क्या बोला जाता है? मुझे बताओ, अगर मैं इसकी फील्ड में किसी और एक, ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव है, उसको लेकर आता हूं, ये क्या एक्सपीरियंस करेगा? रिपल्शन। क्या एक्सपीरियंस करेगा? क्यों? Like do not like each other, like charges है ना, तो like charges repel each other. Positive positive क्या करेंगे? रिपेल करेंगे, सही है। अब रिपेल करेंगे तो मतलब फोर्स लगाएगा ना ये, तो इसके ऊपर इस दिशा में ऐसे ये क्या करेगा, एक फोर्स लगाएगा क्यू नॉट के ऊपर। तो at this point electric field कितना होगा? तो इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं हम लोग force per unit test charge. तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है? Force per unit charge, short में ऐसे बोल सकते हैं। What is electric field short में कैसे बताया सुनो, हमने एक चार्ज लिया, पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड निकलती है, तो आसपास का एरिया पॉजिटिव चार्ज का है। इसकी फील्ड में अगर कोई दूसरे चार्ज को आप एंटर करवाते हो सेम चार्ज वाला, तो वो क्या करेगा? रिपेल्शन करेगा। अगर आप नेगेटिव चार्ज तो अट्रैक्ट करेगा, समझ आ रहा है, लेकिन अगर पॉजिटिव रहेगा तो क्या करेगा? रिपेल करेगा। तो हम लोग यूजुअली जब थियरी में एक्सप्लेन करते हैं तो रिपल्शन की बात करते हैं।
तो ये रिपेल करेगा, तो रिपेल करेगा तो उस तरफ ढकेलेगा, फोर्स उस दिशा में लगाएगा। समझ आ रही बात? तो फोर्स जो टेस्ट चार्ज पे लग रहा है, force per unit charge, force per unit, इसी को क्या कहते हैं? Electric field at that point. तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, फील्ड कितना है, ठीक है। तो फोर्स, तो यूनिट चार्ज पे लगने वाला फोर्स ही कौन है? इलेक्ट्रिक फील्ड है। फॉर्मूला समझ आ गया? E इज इक्वल टू क्या होता है? एफ अपॉन क्यू। सभी बच्चे इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर का एक्चुअल में फॉर्मूला है। मैंने इलेक्ट्रोस्टैटिक पहले नहीं करवाया, उसका रीजन है क्योंकि पहले ये करवा देते हैं कॉलेज में। याद रहेगा सभी बच्चों को फॉर्मूला? क्या बोला मैंने, जल्दी से बोलो। फोर्स पर यूनिट चार्ज या फोर्स अपॉन चार्ज। अब अगर मैं आपसे फोर्स का फॉर्मूला पूछूँ तो इसको यहाँ भेजोगे तो आपका एफ का फॉर्मूला क्या बनेगा? क्यू इंटू ई। इतनी कहानी समझ में आ गई? अच्छा, अब मेरे पास तो ऐसे कोई पॉजिटिव तो फॉर्मूला है हमारे पास। अब हमारी कहानी तो इसके अंदर की है। ये तार है, ये बैटरी है, कौन बताएगा इस तार के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन राइट टू लेफ्ट या लेफ्ट टू राइट होगा? बोलो बोलो। इलेक्ट्रॉन कहां मूव करेगा? लेफ्ट टू राइट, ओके, मतलब इस तरफ। इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगी? इधर। ये सिंबल इस्तेमाल किया था अपन ने, वडानी वाला जो फॉर्मूला कर रहे थे तभी, है ना। वीडी इधर होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, करंट इधर। याद आ रहा है? इलेक्ट्रॉन उधर फ्लो करेगा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी भी उस तरफ होगी। कुछ याद आ रहा है ऐसे? अच्छा, तो ये इलेक्ट्रॉन उस तरफ इस किसके अपोजिट में भाग रहा होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में, क्योंकि इसको मालूम है इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आ रही है, इसका मतलब उस तरफ पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव की तरफ भागेगा। यह है ना पॉजिटिव, आप ऐसे भी फील कर सकते हो। अच्छा, तो यहाँ पर मेरा चार्ज कौन है पता है? चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन क्या सिंबल इस्तेमाल किया हमने, जल्दी बताओ। हाँ, E, charge on electron is what? E. E की वैल्यू 1.6 10 to minus 19 coulomb. तो आप सुनो, ये इलेक्ट्रॉन जब इस इलेक्ट्रिक फील्ड में होगा तो इस पे फोर्स कितना लगेगा कौन बताएगा? फोर्स का फॉर्मूला क्यू इंटू ई, और क्यू इलेक्ट्रॉन का कितना होता है? ई होता है, small E, small E into capital E. E capital E कौन है? इलेक्ट्रिक फील्ड है, और स्मॉल ई कौन है? चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन है। तो फॉर्मूला बन गया ना, F is equal to Q into E, E into E. देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। अब बताओ ये फॉर्मूले का समझ आया कहाँ से आया?
ठीक है, फोर्स का formula in terms of electric field क्या होता है? क्यू इंटू ई होता है। वेक्टर फॉर्म में बात करें तो एफ बार चार्ज जो है ना, चार्ज आपका स्केलर क्वांटिटी रहेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है। जो फोर्स का डायरेक्शन होगा वही इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा, जो फोर्स का डायरेक्शन वही, तो एफ बार और ये क्या हो जाएगा? ई बार। फॉर पॉजिटिव चार्ज के लिए अपन ऐसा बोलते हैं। ठीक है, तो दोनों वेक्टर है तो बार बार लिख दिया और कुछ नहीं। आई होप ये समझ में आ गया इतना, ये वाला फॉर्मूला कैसे आया। आगे बढ़ जाए। अच्छा, अब मुझे आप ये बताएंगे, फादर इज इक्वल टू माँ होता है कि नहीं? यहां से ए का फॉर्मूला क्या बनेगा? एक काम करो, चलो F is equal to M A बनेगा कि नहीं बनेगा? ओके, अब मैं यहां से पॉइंट टिक मार्क कराता हूं आपको। First point, consider an electron of mass M. एक इलेक्ट्रॉन कंसीडर कर रहे हैं, इसका मास कितना है, कहां पर है ये? Subjected to an electric field E bar, एक ई बार इलेक्ट्रिक फील्ड में। ठीक है, तो आपको पता है इलेक्ट्रॉन कहां फ्लो करता है? ई बार के अपोजिट डायरेक्शन में। The force experience by electron will be, ये हो गया इक्वेशन नंबर, इक्वेशन नंबर वन दे दो उसको, और एक काम, सॉरी पॉइंट नंबर वन, अभी इक्वेशन अपन आगे देखेंगे, इसको यूज करना रहेगा तो करेंगे, इक्वेशन मत दो, सेकंड पॉइंट दे दो। चलो, ए फादर इज इक्वल टू माँ है कि नहीं? हाँ, हम्म, इधर से ए का फॉर्मूला क्या बनेगा? एम को यहां भेजूंगा, ए का फॉर्मूला क्या बन जाएगा? एफ बाय, अच्छा अब इसको यूज करना रहेगा तो मैं इसको वन दे देता हूं, इक्वेशन नंबर वन दे देता हूं। सेकंड पॉइंट लिखता हूं, the acceleration experience by the electron will be, A का फॉर्मूला इससे पहले एक स्टेप लिख दो आप, इसके पहले A bar is equal to F bar upon M. क्या ये समझ आया सर? एम बार क्यों नहीं लिखेंगे हम लोग? एम स्केलर है, एम क्या है? एसेलरेशन वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स भी क्या है? इतना समझ आया? अच्छा, ये एफ बार की जगह क्या आ गया? F bar is equal to क्या है? ई ई बार। एफ बार की जगह आ गया ई ई बार। ठीक है, अब ये जो इक्वेशन बनाना बच्चों, इसको आप टू बोल दो। क्या बोल दो? क्या बोल दो? टू बोल दो। समझ गया इतना? इक्वेशन नंबर वन बनाया, एसेलरेशन के फॉर्मूले में पुट किया, टू बन गया। यहां तक क्लियर है सबको? आगे बढ़ूं? मार्क किया यहां तक? जितना टिक मार्क कराओ ना उतना ही करना, ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है अपने को। थर्ड पॉइंट लिखेंगे, let tau be the average time between ये टाउ है, टाउ टॉर्क नहीं है। टॉर्क का सिंबल हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहां पर टाउ टाइम है। सिंबल का नाम टाउ है, याद रखिएगा। सिंबल का नाम क्या है? ये आपके ताऊ है। ताई भी आएगी, टेंशन मतलब, ताऊ आ गए तो ताई भी आएगी। अच्छा, ये जो यहां पर टाउ एज अ टाइम इस्तेमाल किया गया, क्या बोल रहा है देखो, let tau be the average time between two successive collision. अब बोले सर कोलिजन क्या है? जब ये इलेक्ट्रॉन बच्चों दौड़ेगा ना, तो आपको पता है इसका एक आयन होगा, इसका इसी का कैटायन, उससे जाके टकराएगा, उससे टकरा के फॉर एग्जांपल इधर आया, यहां भी कोई कैटायन बैठा हुआ है, तो ये दो सक्सेसिव कोलिजन है। क्या ये इस कोलिजन के बीच में कुछ टाइम लगेगा कि नहीं? ये वो टाउ है। तो व्हाट इज टाउ? जैसे मैं बता रहा था ना, अगर कोई इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ेगा तो जाएगा, टकराएगा, फिर पीछे आएगा, किसी से टकराएगा, फिर इधर जाएगा, ऐसे ऐसे करते हुए आगे बढ़ता है, ड्रिफ्ट होता है। तो वो तो दो कोलिजन के बीच में जो आपका टाइम लगेगा, that will be your tau. तो what is tau? Average time between. अब बोले सर एवरेज क्यों, डायरेक्ट टाइम क्यों नहीं बोल रहे? सुनो, ऐसे बहुत सारे कोलिजन होंगे, है ना, किसी कोलिजन में कम टाइम लगेगा, किसी में ज्यादा लगेगा, किसी में उसके बीच में होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसे सारे का क्या निकाल लोगे, एवरेज। सबका क्या निकाल लोगे, तो ये एवरेज है। एवरेज कैसे निकालते हैं आपको मालूम है? सबको प्लस करके डिवाइड बाय जितने लोग को प्लस कर रहे हैं। मोस्ट प्रोबेबल नहीं मालूम है कैसे निकालते। हाँ, क्या कोलिजन मतलब टकराना। इधर क्या करवा रहा हूं मैं, ये इलेक्ट्रॉन गया उधर टकराया, तो दो टकराने के बीच में जो टाइम लगेगा वो टाइम टी रहेगा। फिर हम लोग क्या करते हैं, सबका एवरेज निकालेंगे तो क्या मिलेगा, टाउ मिलेगा। तो what is tau? Third point, let tau be the average time between two successive, मतलब एक के बाद एक होने वाले, समझ आ रहा है, एक के बाद एक, कॉन्सिक्यूटिव। फिर इसके बाद ये भी आगे टिक मार्क कर लो, on an average. Third point यहां से, दस on an average drift speed कितना हो जाएगा? अब बोले सर ये कहां से हो गया? ए एसेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है आपका? वेलोसिटी अपॉन टाइम। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला टी उधर चला जाएगा। अरे एसेलरेशन क्या होता है? Rate of change of velocity, याद आ रहा है? ये इधर आया तो है ना, तो एवरेज ड्रिफ्ट कितना हो जाएगा? ए इंटू टाउ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ये जनरल फॉर्मूला बता रहा हूं मैं आपको। तो वीडी का फॉर्मूला हो गया ए इंटू टाउ। ये समझ आ गया? अच्छा, उसके बाद, उसके बाद ये सब कुछ नहीं लिखना है आपको, ओके। ये इक्वेशन लिख दिया। इसके बाद आपको बोलना है, अरे एसेलरेशन का ये फॉर्मूला पढ़ा है आपने, इसको यहां भेजा तो 80 हो गया, तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या हो गया? एसेलरेशन इनटू टाउ। ये ध्यान दो, वीडी का फॉर्मूला बन गया ए इंटू टाउ। अब सुनो, फ्रॉम टू, फ्रॉम क्या आप बता सकते हो ये ए कितना है? ए कितना है बता सकते हो? कुछ याद आया? अरे बोल दो। तो हमने क्या किया, फ्रॉम टू, जो इक्वेशन नंबर टू में हम लोग ने ए निकाला था, उसको इस एक VD is equal to A tau है, ए की जगह उठाया, इसको पुट कर दिया, फ्रॉम टू लिख दिया। समझ आया क्या? वीडी का फॉर्मूला बन गया E E tau by M. E E मुझे निकालना था फॉर्मूला किसका पता है? मुझे फॉर्मूला निकालना है ई का, electric field in terms of J. आप सुनो, इसको किधर वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो इधर भी लिखेंगे ई बार और इधर पे वीडी बार। क्या? हाँ, स्पीड बोला है तो हम लोग ने स्केलर में लिखा हुआ है, नहीं समझे बात को। अब पुराना बोलोगे सर वहां तो बार में लिखा था, बिना बार के लिख दोगे तो क्या हो जाएगा? स्केलर हो जाएगा ना। बिना बार के लिखोगे तो स्केलर हो गया ना। हमने स्केलर ही इधर सब्स्टिट्यूट किया, भले ही वहां पर बार में लिखा हुआ है। आप चाहे शुरुआत में स्केलर ही लिखते जाओ सब, बिना बार के ही लिखो, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, आगे ही कहानी सुनो। <coughs> क्या आपको ये चीज मालूम है? VD also equals to from two लिख दिया, ठीक है।
यहां लिखो A VD is equal to क्या आपको ये वाला फॉर्मूला याद है? जे अपॉन, नहीं याद है? किया हुआ ना पहला डेरिवेशन चैप्टर का। अच्छा, और एक वीडी हम लोग ने ये निकाला, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा ना रीअरेंजमेंट देखो मैं कैसे कर रहा हूं। मैं लिख रहा हूं VD is equal to E E by tau, E tau by M B होता है, और पुराने फॉर्मूले के अकॉर्डिंग सॉरी जे अपॉन, ये दोनों एक दूसरे के बराबर हुआ कि नहीं बताओ? यहां से ई का फॉर्मूला कैसे बनेगा? ई का बनाना है, ई को यहीं पर छोड़ दो, बाकी सबको भेज दो। ई टाउ और ये बाय एम उधर जाएगा, तो ये हो जाएगा जे, या एक काम करो जे को सेपरेट कर देता हूं मैं क्योंकि यहां पर मुझे ब्रैकेट में लिखना है। एम ऊपर जाएगा, ई नीचे आएगा, E into E, E square और tau, N E square tau और ये जे बन गया फॉर्मूला, ठीक है। ई स्क्वायर एन टाउ और ये क्या बन गया, जे का फॉर्मूला बन गया। समझ गए क्या क्या किया? पूरा स्टेप देख लो एक बार। क्या बता रहा हूं मैं, रुकना। इतना समझ आया? इसको अभी कंपैरिजन करने वाला हूं मैं, सुनिएगा सुनिएगा, ये इधर देखो, इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे? V की जगह आ जाएगा E, V की जगह क्या आ जाएगा? R की जगह आ जाएगा रेजिस्टेंस है, इसकी जगह आ जाएगा रेजिस्टिविटी, और करंट की जगह आ जाएगा current density. E is equal to rho J, E is equal to V is equal to I R मालूम है कि नहीं मालूम है? तो इसको कंपैरेटिवली कैसे याद रखेंगे? V आपका पोटेंशियल डिफरेंस है, इसकी जगह आ जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, आई आपका करंट है, करंट की जगह आ जाएगा करंट डेंसिटी, और रेजिस्टेंस की जगह कौन आ जाएगा? रेजिस्टिविटी। रेजिस्टेंस की जगह करंट की जगह करंट डेंसिटी, और वोल्टेज की जगह इलेक्ट्रिक फील्ड। ऐसे कंपैरिजन से याद रखना आपको। तो कुछ ऐसी बना है ई जे, ये टर्म कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, क्या होगा ये?
रेजिस्टिविटी होगा। तो ये जो ब्रैकेट वाला टर्म है कौन है, देखो यहाँ पर E is equal to rho J, where rho is the resistivity of the material. Material का क्या होगा? रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी अलग से अपन डिस्कस करने वाले हैं कि रेजिस्टिविटी क्या होता है, लेकिन रेजिस्टिविटी आपने लोअर क्लास में ऑलरेडी पढ़ रखा है। किसी को पता है रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला? कोई बात नहीं, अभी वापस कर लेंगे अपन, लेकिन ये याद रखना है, इसकी जगह आप क्या पुट करोगे? रो, और बोल दोगे रो कौन है यहां पर? रेजिस्टिविटी। ठीक है, करो फटाफट इसको, मिटा दो ये सब एक्स्ट्रा जो भी स्टेप बताया सब। तीन पॉइंट में आंसर कर देना इसको, तीन पॉइंट में। हाँ, डिराइव करने के लिए आएगा आपको। ई का फाइनल फॉर्मूला क्या बना, अगर यहां देखोगे तो इसको भी बॉक्स बना लो। E is equal to rho J, याद रखना आसान है। V is equal to I R याद है आपको? V is equal to R I लिख दो आप। V की जगह E, R की जगह रो, I की जगह J, फॉर्मूला याद हो जाएगा। ये रो इसके बराबर है, ये वाला लिखना है, उसके बाद लिखना है कि ये वाला जो है वो रो होता है, ये जो टर्म है वो कौन है, तो इसकी जगह रो लिख देने का। E is equal to rho J, rho J तक प्रूफ कर दो, रो जे तक खत्म, बस हो गया डेरिवेशन। अब यहां पर कौन सा टर्म क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ई कौन है? इलेक्ट्रिक फील्ड। रो कौन है? रेजिस्टिविटी, रेजिस्टेंस नहीं, क्या बोलोगे? दोनों में थोड़ा फर्क है, बात करेंगे अपन, रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी। हाँ सेम चीज नहीं है। जे आपका करंट डेंसिटी है, सब याद हो गया। सिंबल यहां पर कौ, कौन सा सिंबल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है पता होना चाहिए। रो रेजिस्टिविटी है। एम कौन है? ऊपर लेट किया हुआ है, मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन है, मास ऑफ द, हाँ एन का, एन क्या था याद करो, number of electron per unit volume, भूल गए। वो स्मॉल एन वही है जो हमने पहले लिया हुआ था, वहीं से तो उठा के लेकर आए हम लोग ने। क्या किसको? टर्बो रो, रो ये सिंबल को रो बोलते हैं।